हेलो फ्रेंट्स आज हम इस वीडियो में बिल्कुल फिरी में प्रोटीन से भरपूर और विटामिन से भरपूर साग त्यार करेंगे फ्रेंट्स यह देखिए यह मेरे बात टब है जिसे मैंने गार्डनिंग की है इसमें कई तरीके के प्लांट्स उग आए हैं फ्रेंट्स जो प्लांट अबने आप उग जाते हैं हमारे पॉर्ट्स में वो सभी तरह के प्लांट्स खराब नहीं होते हैं कुछ उनमें से उप्योगी होते हैं जैसी यह देखिए इसे एकलिका कहते हैं जिसे हिंदी में इसे खोकली कहते हैं इसका साग बनाया जाता है यह प्लेंट ऐस्षदियगुन से भरपूर होता हैं इस कहते हैं चौर्लाई, इसका साग बनता है कैई तरीके के ऐस्षदियगुन इसमें भरपूर होते हैं इसे कहते हैं पफिनरवा, यह देकंगा, इसमें काफी सारे गुण पाए जाते हैं कहीं पर सरसर हो गाई है कहीं पर पालक हो गया है और मेति हो गाई है इन सब को कलेक्ट करके एक टैम की सब्जी बन जाएगी आप इसे चाहे तो साग बना सकते हैं और चाहे तो भूजी के रूप में बना सकते हैं तो आप इन्हें उखाण कर ऐसी ही ना फैके इन करने के बाद आप इन्हें बारीक बारीक काट कर आप इन्हें साफ करके और इनके पत्तियों को जो नरम नरम स्टैम्स हैं को आप कट कर लीजिए यह देखिए कितना सारा साग इखटा हो गया है देखिए कितनी सारी कॉंटिटी में यह हमें मिल गया है अब आप इन्हें प्रोटीन्स और मिनरल्स से बरपूर साग तयार हैं और वो भी बिलकुल फिरी में है ऐसी और भी उस्फुल इंफोमेशन जानने के लिए आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक यू